Khabar station में आपका स्वागत है। नीरव मोदी को ब्रिटेन से भारत लाने का रास्ता लगभग साफ हो गया है। नीरव मोदी पर पंजाब नेशनल बैंक से लगभग बारह हजार करोड़ रुपए की धोखाधड़ी का मामला चल रहा है। इसी जांच के डर से वो बचकर इंग्लैंड भाग गया था। अब लंदन की अदालत ने नीरव मोदी को किसी तरह की रियायत देने से इनकार कर दिया है। वेस्टमिंस्टर कोर्ट के जज सैमुअल गुजी ने साफ कहा है कि नीरव को दोषी ठहराने लायक जरूरी सबूत मौजूद हैं। कोर्ट ने यह भी माना कि नीरव मोदी ने सबूत मिटाने और गवाहों को धमकाने की साजिश रची। ब्रिटिश कोर्ट ने नीरव मोदी की मानसिक स्वास्थ्य चिंताओं को लेकर दी गई दलीलों को भी खारिज कर दिया। कोर्ट ने कहा कि ऐसी परिस्थिति में ये असामान्य बात नहीं है। जज ने बताया कि नीरव मोदी को मुंबई के Arthur road jail में पर्याप्त चिकित्सा दी जाएगी और मानसिक स्वास्थ्य की भी देखभाल की जाएगी। जज ने कहा कि नीरव मोदी को भारत भेजने पर आत्महत्या का कोई खतरा नहीं है, क्योंकि उनके पास आर्थर रोड जेल में पर्याप्त चिकित्सा उपलब्ध है। हालांकि इस फैसले के बाद भी भारतीय जांच एजेंसियों और नीरव मोदी के पास हाईकोर्ट में अपील करने का मौका होगा, जिससे माना जा रहा है कि इस मामले की सुनवाई अभी भी लंबी खिंच सकती है। नीरव मोदी को प्रत्यर्पण वारंट पर उन्नीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को गिरफ्तार किया गया था और प्रत्यर्पण मामले के सिलसिले में हुई सुनवाइयों के दौरान वह वैंड्सवर्थ जेल से वीडियो लिंक के जरिए शामिल हुआ था। हम आपको बता दें कि फोर्ब्स के मुताबिक दो हज़ार सत्रह में नीरव मोदी की कुल दौलत एक सौ अस्सी करोड़ डॉलर यानी कि ग्यारह हज़ार सात सौ करोड़ रुपए थी। नीरव मोदी की कंपनी का मुख्यालय मुंबई में है। मार्च दो हज़ार अठारह में नीरव मोदी ने न्यूयॉर्क में बैंकरप्सी प्रोटेक्शन के तहत याचिका दायर की थी। ब्यूरो रिपोर्ट, khabar station.